Hello guys, welcome back to your own YouTube channel doctor Shabeena Khan. So guys, आज का टॉपिक है कि अगर प्रेगनेंसी में आपका वेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो बच्चे को क्या-क्या रिस्क हो सकते हैं। गाइस, प्रेगनेंसी में एक नॉर्मल वेट कितना होना चाहिए ये मैं पहले वीडियो में कवर कर चुकी हूँ, उसको आप ज़रूर देखें। मैं आई बटन पे उसका लिंक ज़रूर दे दूँगी आपको, वो आप चेक कर लीजिएगा। अगर वेट कम है, ठीक है, बट अगर आपका प्रेगनेंसी में एक नॉर्मल वेट कितना होता है, 11 टू 16 केजी होता है, ठीक है। अगर प्रेगनेंसी में 11 टू 16 केजी वेट नहीं है तो आपके बच्चे को क्या दिक्कत हो सकती है? सबसे पहले दिक्कत ये हो सकती है कि प्रीटर्म बेबी होगा आपका, यानी जो एक टाइम है डिलीवरी का, ठीक है, उससे पहले ही बेबी डिलीवर हो जाएगा, ठीक, इसको हम लोग कहते हैं प्रीटर्म बेबी। सेकंड पॉइंट है लो बर्थ वेट बेबी। एक नॉर्मल जो वेट होता है बेबी का वो 2.5 केजी से होता है और आजकल हम लोग देखें 3.5 केजी वेट भी बच्चा नॉर्मल होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर वेट आपका प्रेगनेंसी में कम है तो बच्चे का वेट जो है वो 2.5 केजी से कम होगा, ठीक है, जिसकी वजह से आपका प्रीटर्म बेबी होगा, यानी जल्दी आपका वक्त से पहले ही बेबी डिलीवर हो जाएगा, ठीक है। एज प्रीटर्म बेबी होगा तो फिर क्या-क्या आपके बच्चे को दिक्कत हो सकती है? फिजिकल और मेंटल डिसेबिलिटीज़ हो सकती है, यानी उसको चलने में भी दिक्कत हो सकती है, उसको देखने में भी दिक्कत हो सकती है, उसको खाने में भी दिक्कत हो सकती है, कोई चीज़ छूने में भी हो सकता है सेंसेशन ना हो तो भी दिक्कत हो सकती है, ठीक है। आगे चल के बच्चा बहुत बीमार रह सकता है, हो सकता है स्टार्टिंग में ही बीमार रहना हो, बीमार रहे, फिर आगे भी चल के उसके बहुत से हेल्थ इश्यूज़ होंगे। तो गाइज़ ये था कि अगर आपका वेट कम हुआ प्रेगनेंसी में, एक नॉर्मल वेट जो है प्रेगनेंसी में वो 11 टू 16 केजी, अगर इसके अलावा कम हुआ आपका वेट तो ये इश्यूज़ हो सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अगर आपका वेट प्रेगनेंसी में एक जो नॉर्मल वेट होता है वो ना हो के 11 टू 16 केजी ना हो के बहुत ज़्यादा आपका वेट है तो आपको सबसे पहले सी सेक्शन के लिए एडवाइस किया जा सकता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या है कि अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो रही है, ठीक है, तो ड्यूरिंग नॉर्मल डिलीवरी बेबी को ऑक्सीजन सप्लाई कम मिल सकती है, ऑक्सीजन जो बच्चे तक पहुंचना है वो कम पहुंच सकता है, जिसकी वजह से स्टिल बर्थ भी हो जाता है। स्टिल बर्थ क्या होता है, डिलीवरी होते होते जब बच्चे को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है प्रॉपर तो वो एक्सपायर कर जाता है, यानी डेथ हो जाती है ड्यूरिंग डिलीवरी टाइम, क्योंकि पेशेंट ओबीज है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया मैक्रोसोमिया। मैक्रोसोमिया मतलब एक नॉर्मल जो वेट होता है बच्चे का वो नॉर्मल नहीं होके वो वेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, four, four point five to more than that भी बच्चे होते हैं, तो इससे ज़्यादा बच्चे हैं। जब अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी में है, प्रेगनेंसी में है तो आपका वेट बच्चा मैक्रोसोमिया स्टेज में भी जा सकता है। नॉर्मल डिलीवरी होने में भी बहुत टाइम लग सकता है, ठीक है, प्रोलॉन्ग लेबर हो सकता है, ठीक है, हाइपरटेंशन के इश्यूज़ आ सकते हैं, ठीक है, प्री इक्लेम्शिया प्री इक्लेम्शिया किसको कहते हैं? यानी जब आप ओबीज होंगे, आपका वेट ज़्यादा होगा तो प्री इक्लेम्शिया स्टेज में स्टेज में आप चली जाएँगे, यानी हाइपरटेंशन के आपके इश्यूज़ होने लगेंगे, आपका बीपी रेज होने लगेगा, ठीक है। एक ये इश्यूज़ हो गया। जेस्टेशनल डायबिटीज़ हो सकता है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ में बच्चा मैक्रोसोमिया स्टेज में चला जाएगा। बेबी जो डिलीवर हुआ उसको न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट भी हो सकता है, मिसकैरेज भी आपका हो सकता है। स्टिल बर्थ मैं पहले ही बता चुकी हूँ, स्टिल बर्थ यानी जैसे डिलीवरी हो रही है उस टाइम आपका बच्चा एक्सपायर भी हो सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको ऑक्सीजन सप्लाई बच्चे को प्रॉपरली नहीं मिल पा रही है। तो ये था गाइस कि बच्चे को क्या दिक्कत होती है, ठीक है। आपको क्या दिक्कत होगी? आपको चेस्ट के इश्यूज़ हो सकते हैं, रेस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी इश्यूज़ हो सकते हैं। उसके बाद डिलीवरी के बाद आपको वेट लॉस करने में दिक्कत हो सकता है। तो गाइज़ ये था आज का टॉपिक कि अगर आपका वेट बहुत कम है, नॉर्मल वेट गेन जो होता है प्रेगनेंसी में कम है तो क्या दिक्कत हो सकता है बच्चे को, और अगर ज़्यादा है तो आपको और आपके बच्चे को क्या दिक्कत हो सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।